हेलो दोस्तों, NSC ONLINE CLASSES में आप सभी लोगों का स्वागत है। हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं अगस्त के पहले डेट के CURRENT AFFAIRS। ठीक है, नया मंथ है तो हम लोग आज एनर्जी के साथ आज के सेशन को शुरू करते हैं। ठीक है, चलिए, अगर आप लोगों को किसी तरह का क्वेरीज है तो आप हमें इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे जो यूट्यूब, फेसबुक, Instagram, टेलीग्राम जितने भी चैनल्स हैं उसमें आप हमें सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन पा सकते हैं। चलिए तो हम लोग क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन, ठीक है, इसने अभी एमओयू साइन किया है किस आईआईटी के साथ स्मार्ट ग्रिड टेक्नोलॉजी के लिए। ठीक है, स्मार्ट ग्रिड टेक्नोलॉजी के लिए किस आईआईटी के साथ पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन ने एमओयू साइन किया है? तो पहले ये मैं बताता हूँ पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन। ठीक है, पावर फाइनेंस फाइनेंस कॉरपोरेशन जो है इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसको जो हेड है ये है R S Dhillon. R S Dhillon जो है इसके सीएमडी है। ठीक है, और इसने अभी एमओयू साइन किया है आईआईटी कानपुर के साथ। ठीक है, आईआईटी कानपुर के साथ पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन ने एमओयू साइन किया है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Ministry of housing and urban affairs के द्वारा अभी एक फाइव मेंबर का कमेटी बना है जिससे कि जम्मू एंड कश्मीर के जो दो सिटी दो सिटी है लेह एंड कारगिल, ठीक है, लेह एंड कारगिल, इसको स्मार्ट सिटीज़ में कन्वर्ट किया जाएगा। ठीक है, तो इस कमेटी के यहाँ क्वेश्चन में पूछा जा रहा है इस कमेटी के हेड कौन बनाए गए हैं। ठीक है, लेह और कारगिल को स्मार्ट सिटीज़ में कन्वर्ट करने के लिए इसके हेड बनाए गए हैं राहुल कपूर। ठीक है, राहुल कपूर को हेड बनाया गया है लेह एंड कारगिल को स्मार्ट सिटीज़ में कन्वर्ट करने के लिए। ये है आपके राहुल कपूर। ठीक है, अगर स्मार्ट सिटीज़ का बात आया है तो अभी याद रखिए अभी एक रैंकिंग आया है जिसमें बोला गया है कि नॉर्थ स्टेट में, नॉर्थ ईस्ट स्टेट में अगरतला, ठीक है, त्रिपुरा का जो Capital है अगरतला, अगरतला ये स्मार्ट सिटीज़ में सबसे बेस्ट है। ठीक है, सबसे बेस्ट रैंकिंग दिया गया है अगरतला सिटी को स्मार्ट सिटीज़ में, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंडिया ने अभी किस कंट्री के साथ एमओयू साइन किया है मेडिसिन एंड होम्योपैथी के लिए? ठीक है, traditional system of medicine and homeopathy. हमारा जो मेडिसिन एंड होम्योपैथी मिनिस्ट्री है ये आयुष मिनिस्ट्री बोलते हैं जी, आयुष मिनिस्ट्री। ठीक है, और ये है श्रीपद यसो नायक के पास। ठीक है, आयुर्वेदा मिनिस्ट्री है श्रीपद यसो नायक के पास। और इंडिया ने अभी एमओयू साइन किया है जिम्बाब्वे के साथ। ठीक है, जिम्बाब्वे। ठीक है, तो देखिए यहाँ ये जिम्बाब्वे के प्रेसिडेंट है जिनका नाम है इमरसन मैनंगुआ। ठीक है, इमरसन मैनंगुआ ये यहाँ के प्रेसिडेंट है। और ये भी याद रखिए जिम्बाब्वे का जो Capital है वो है हरारे और करेंसी है डॉलर। ठीक है, यूएस डॉलर है जिम्बाब्वे का।
कुछ और न्यूज़ बताता हूँ मैं, जैसे कि देखिए पहला ऑप्शन है यूके। यूके के साथ अभी इंडिया ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया है, ठीक है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, ठीक है। उसी तरह रसिया के साथ कोकिंग कोल के लिए इंडिया ने एमओयू साइन किया, कोकिंग कोल के लिए, कोकिंग कोल। और मालदीव्स के साथ इंडिया का जो Bank है SBI, State Bank of India, इसने अभी 16.20 मिलियन डॉलर दे रहा है मालदीव्स को, ठीक है। मालदीव्स को इंडिया अभी हाल ही में एस एस बी आई ने 16.20 मिलियन डॉलर दे रहा है, किसके लिए? मालदीव्स के स्मॉल एंटरप्राइनरशिप के लिए, ठीक है। मालदीव्स के जो स्मॉल एंटरप्राइनर्स है उनके लिए दिया जा रहा है। और इंडिया ने अभी मालदीव्स के साथ 400 मिलियन का करेंसी स्वैप भी किया है, ठीक है, 400 मिलियन डॉलर का करेंसी स्वैप भी किया है इंडिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, किस Bank ने अभी एक automated voice assistant AXA A X double A A I power converse conversational voice bot जारी किया है, ठीक है। ये एक वॉइस वॉइस बोट है ए एक्स ए ए, तो ये आपने ये किया है एक्सिस Bank ने, ठीक है। Option number A Axis bank के द्वारा किया गया है, वॉइस बोट लाया गया। और एक चैटबॉट भी लाया गया था एक्सिस Bank के द्वारा, तो अगर आप लोगों को याद होगा तो ये याद रखिए, एक्सिस ए एच ए, ठीक है, एक्सिस ए एच ए ये लाया गया है एक्सिस Bank के लिए चैट चैटबॉट। ये पहले लाया गया था लेकिन अभी हाल ही में वॉइस बोट लाया गया है जिसका नाम है ए एक्स ए ए, ठीक है। अगर हम लोग बात करें आई सी आई सी Bank का, तो आई सी आई सी के बाद के द्वारा लाया गया था आई पैल, ठीक है, आई पैल। कोटक महिंद्रा Bank के द्वारा कुछ नहीं लाया गया है, लेकिन एस बी आई का याद रखिएगा, एस बी आई के द्वारा लाया गया था एस आई ए सिया, ठीक है, सिया लाया गया था स्टेट Bank ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है। एक्सिस Bank का अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो एक्सिस Bank का याद रखिएगा, ऐसे एक्सिस Bank के जो एम डी सी ओ है उनका नाम है अमिताभ चौधरी, ठीक है, अमिताभ चौधरी, ये है अमिताभ चौधरी। और इसका जो टैगलाइन है ये याद रखिएगा, जिसका टैगलाइन है बढ़ती का नाम ज़िंदगी, ठीक है, बढ़ती का नाम ज़िंदगी। और ये इसका हेडक्वार्टर तो सभी को पता होगा, ये है मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फ्लिपकार्ट ने अभी एक सर्विस लाया है, डिलीवरी सर्विस हाइपर लुक बोलकर, तो इसका नाम क्या रखा गया है, ठीक है, ये बेंगलुरु में लाया गया है हाइपर लुक। इसके तहत 90 मिनट्स में 90 मिनट्स में जो आपके कुछ सेलेक्टेड गुड्स है, जैसे कि मोबाइल फ़ोन्स हो गए, ठीक है, कुछ एसेंशियल गुड्स हो गए, ये सब आपको 90 मिनट्स में डिलीवर कर दिया जाएगा, ठीक है। अगर आप ऑर्डर करते हैं तो उसके विद इन 90 मिनट्स इसको डिलीवर कर दिया जाएगा। ये सिर्फ बेंगलुरु में अभी लाया गया है, पायलट बेसिस पे लाया गया है। तो इसका नाम है फ्लिपकार्ट क्विक, ठीक है, आप देख सकते हैं ये है फ्लिपकार्ट क्विक लाया गया है फ्लिपकार्ट के द्वारा। इसके जो सीईओ है फ्लिपकार्ट के, उनका नाम है कल्याण कृष्णमूर्ति, ठीक है, कल्याण कृष्णमूर्ति। और इसका हेडक्वार्टर भी बेंगलुरु में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी कौन से कौन से म्यूचुअल फंड ने एक इनिशिएटिव लाया था एनी डे एस आई पी, ठीक है, एनी डे एस आई पी। पहले मैं बता देता हूँ कि ये है क्या, ठीक है। ये जो इन्वेस्टर्स है जो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं उन लोगों के लिए ये सर्विस लाया गया है, जिससे के तहत वो किसी भी दिन, ठीक है, इनके पास कोई बाउंडेशन नहीं रहेगा, ये किसी भी दिन जो है अपना म्यूचुअल फंड का पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। म्यूचुअल फंड जो पेमेंट है, जो मैच्योरिटी टाइम आता है पेमेंट का, तो वो किसी भी टाइम कर सकते हैं। एस आई पी का फुल फॉर्म याद रखिएगा, इसका फुल फॉर्म होता है सिस्टमैटिक सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, ठीक है, सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। तो ये लाया गया है सुंदरम म्यूचुअल फंड के द्वारा, ठीक है, सुंदरम म्यूचुअल फंड के द्वारा लाया गया है ये सर्विस, जिसके तहत जो इन्वेस्टर्स है वो किसी भी टाइम पर पेमेंट कर सकते हैं। इसके एम डी सी ओ आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है टी श्रीनिवासरा राघवन, ठीक है, टी श्रीनिवासर राघवन, ये इसके एम डी सी ओ है। और इसका जो हेडक्वार्टर है ये है चेन्नई, नाम से पता चल रहा है ये सुंदरम जो है ये चेन्नई का है, तमिलनाडु। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। ग्रीन जम्मू कश्मीर ड्राइव ये चलाया गया है अभी, तो बताना ये कौन से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जम्मू कश्मीर के कौन से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में चलाया गया है। ये जितने भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये सब जम्मू कश्मीर के हैं, तो ये भी आप लोग याद रहिएगा। लेकिन इसका जो आंसर है ये है रामनगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है, रामनगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और ये मार्क किया जाएगा सेवेंटी सेकेंड सेवेंटी सेकेंड वन महोत्सव, ठीक है, सेवेंटी सेकेंड वन महोत्सव को मार्क किया जाएगा इस ड्राइव को चला के, इस प्लांटेशन ड्राइव को चला के, ठीक है। Ramnagar wild life sanctuary Jammu Kashmir से आपको याद होना चाहिए, जम्मू कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट Governor है उनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू, ठीक है, Girish Chandra Murmu, GC Murmu. Next question देखिए, किस कंपनी ने अभी बोला है कि वो हंड्रेड परसेंट स्टेक खरीद लेगा जो Orissa based GMR Kamalanga energy thermal plant है उसको, ठीक है। तो ये खरीदेंगे जे एस डब्ल्यू, ठीक है, जे एस डब्ल्यू एनर्जी लिमिटेड के द्वारा ये परचेज कर लिया जाएगा हंड्रेड परसेंट इसका स्टेक, ठीक है। तो याद रखिएगा जे एस डब्ल्यू जो है, जे एस डब्ल्यू सीमेंट जो है ये अभी परचेज करेगा जी एम आर कमलंगा में थर्मल पावर प्लांट में, ठीक है। अदानी पावर, ठीक है, याद रखिएगा अदानी पावर से आपको याद रखना है कि अदानी पोर्ट जो है ये अभी कृष्णापट्टनम पोर्ट को एक्वायर कर लिया है, कृष्णापट्टनम पोर्ट को, ठीक है। रिलायंस इंडस्ट्री जो है ये अभी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है एक्सॉन मोबाइल को क्रॉस करके टॉप मार्केट कैपिटलाइजेशन इंडस्ट्री बन गया है, ठीक है। एनर्जी सेक्टर में, एनर्जी सेक्टर में रिलायंस इंडस्ट्री जो है एक्सॉन मोबिल कॉरपोरेशन को पार करके ये top energy sector market capitalisation company बन गया है। जेएसडब्ल्यू से याद रखिएगा, जेएसडब्ल्यू का दो सब्सिडरीज है जिसका नाम है जेएसडब्ल्यू सीमेंट, ठीक है, सीमेंट, मैं फिर से लिखता हूँ, जेएसडब्ल्यू के दो सब्सिडरी है, एक सीमेंट है जेएसडब्ल्यू सीमेंट और एक है स्टील, ठीक है। तो हाल ही में इसके नए ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं जेएसडब्ल्यू सीमेंट के। तो सीमेंट के जो है वो है सौरव गांगुली और सुनील छेत्री, ठीक है, सौरव गांगुली और सुनील छेत्री। और स्टील के लिए जो बनाया गया है वो है ऋषभ पंत, जो कि क्रिकेटर है, ठीक है, ऋषभ पंत। जेएसडब्ल्यू का फुल फॉर्म होता है जिंदल साउथ वेस्ट, ठीक है, Jindal south west. Next question देखिए, अभी किस कंपनी ने अनाउंस किया है एक मोबाइल ऐप लाएगा आईओएस और एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म के लिए जिसका नाम होगा फैमिली सेफ्टी, ठीक है। ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसको देखिए मैं डील करता हूँ। फैमिली सेफ्टी जो है ये लाया गया है आईओएस और एंड्रॉयड डिवाइसेस के लिए, और ये लाया गया है, पहले इसका आंसर देख लीजिए, ये है माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा लाया गया है फैमिली सेफ्टी ऐप। ये क्या करेगा, जो पेरेंट्स होते हैं ना, ठीक है, जो फैमिली के जो पेरेंट्स होते हैं उनको अपने जो चिल्ड्रन होते हैं वो किस तरह के ऐप को यूज़ कर रहे हैं उसका नोटिफिकेशन प्रोवाइड करेगा। यानी कि उसको रेगुलेट करने के लिए जिस इस ऐप के तहत जो भी चिल्ड्रन अपने किसी भी ऐप, कोई दूसरे ऐप को यूज़ कर रहे हैं, या फिर एग्जांपल के तौर पे आप ले लीजिए पबजी वगैरह यूज़ कर रहे हैं, तो पेरेंट्स क्या है इस ऐप के तहत इसको रेगुलेट कर सकते हैं और इसको इस पर रेस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं कि उनको कितने देर यूज़ करना है या फिर उसको यूज़ करना है कि नहीं करना है। इस तरह का ये ऐप में फीचर्स है, ठीक है, फैमिली सेफ्टी। माइक्रोसॉफ्ट से आपको याद होना चाहिए, माइक्रोसॉफ्ट जो है इसके जो सीईओ है वो है सत्या नडेला, ठीक है, सत्या नडेला, और ये इसका हेडक्वार्टर जो है ये यूएसए है। चलिए नेक्स्ट देखिए, यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है अकॉर्डिंग टू रैंडस्टैड, ठीक है, रैंडस्टैड जो है ये डच कंपनी है, नीदरलैंड की कंपनी है, नीदरलैंड, ठीक है। तो उसके एक रिपोर्ट आया है रैंडस्टैड एम्प्लॉयर्स ब्रांड रिसर्च, ठीक है। तो इंडिया में जो है, ठीक है, रैंडस्टैड जो है इंडिया में, इसका अगर हम लोग बात करें तो इंडिया में इसका हेडक्वार्टर जो है ये चेन्नई में है, ठीक है। तो जो इंडिया का रिपोर्ट आया है तो इसमें बोला पूछा गया आपसे कि इंडिया का मोस्ट अट्रैक्टिव एम्प्लॉयर ब्रांड कौन सा है, मतलब एम्प्लॉयज़ को सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव कौन सा ब्रांड लगता है इंडिया में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये है आपका माइक्रोसॉफ्ट इंडिया, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट इंडिया जो है इसमें टॉप रैंक करता है अट्रैक्टिव एम्प्लॉयर ब्रांड में। अगर सेकंड नंबर पे बात करें तो यह है सैमसंग इंडिया, थर्ड पर बात करें तो यह है अमेजॉन इंडिया, ठीक है। फर्स्ट पर Microsoft, second Samsung and third पर है अमेजॉन इंडिया। अगर हम लोग बात करें कि माइक्रोसॉफ्ट इंडिया, ठीक है, इसका अगर इंडियन इंडिया के जो चेयरमैन है माइक्रोसॉफ्ट के, अगर हम लोग ग्लोबल सीईओ बोले तो ये हम लोग पढ़ लिए हैं, यह है सत्या नडेला। अगर इंडिया का बात करें तो ये है, मैं लिख देता हूँ यहाँ, भास्कर भास्कर प्रमाणिक, प्रमाणिक, भास्कर प्रमाणिक, ठीक है। और इसका इंडिया इंडिया में जो इसका हेडक्वार्टर है ये हैदराबाद में है, ठीक है। इंदिराबाद इंडिया में जो है ये हैदराबाद में है माइक्रोसॉफ्ट इंडिया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अभी किस बैंक के द्वारा इंडिया को three point sorry three billion dollar का लोन दिया जा रहा है आने वाले बारह महीनों के लिए, यानी कि एक साल के लिए किस बैंक के द्वारा लोन दिया जा रहा है? तो ये हमारा है ए आई आई बी, यानी कि एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक। ये दे रहा है अभी इंडिया को थ्री बिलियन डॉलर, और ये क्या चीज़ के लिए दे रहा है? तो देखिए ये इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए दे रहा है, ठीक है। कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट? तो इंडिया में जो इंफ्रास्ट्रक्चर, लार्ज इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है, जैसे कि मैं कुछ बता देता हूँ आपको, दिल्ली मेट्रो रेल कनेक्शन, ठीक है, मुंबई मेट्रोज़ के लिए, चेन्नई रिंग रोड के लिए, ये सब बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए इंडिया में ये लोन दिया रहा है ए आई आई बी। और एक चीज़ और आपको याद रखना चाहिए कि ए आई आई बी का जितना भी परसेंट लोन है, ठीक है, जितना भी परसेंट है, सबसे ज़्यादा बोरो करने वाला इंडिया है, यानी कि अप्रॉक्स 25 परसेंट ए आई बी का जितना लेंडिंग है उसका 25 परसेंट जो है इंडिया लेंड करता है, ठीक है, इंडिया बोरो करता है, सॉरी इंडिया बोरो करता है, ठीक है। और इसके प्रेसिडेंट जो है ये हाल ही में फिर से रीअपॉइंट हुए हैं, जिनका नाम है जीन लिक्विन। मैंने कल भी बताया था, इसके जो प्रेसिडेंट रीअपॉइंट हुए हैं इनका नाम है जीन लिक्विन, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका हेडक्वार्टर याद रखिएगा, यह है बीजिंग चाइना, बीजिंग चाइना। एक बुक है ग्रीन लाइट्स, ठीक है, ग्रीन लाइट्स, तो यहाँ आपसे पूछा जा रहा है ये किसके द्वारा लिखा गया ग्रीन लाइट्स। तो ये देखिए यहाँ ऑप्शंस में है आपका Ruskin Bond, Avani Doshi, Tahira Kashyap, Matthew Mac Matthew Mac कौन है, ठीक है, मैथ्यू मैक कौन है।
तो ये जो लिखा गया है ये है मैथ्यू मैक कौन है, ठीक है, ये अमेरिकन एक्टर है, ठीक है, ये इनका ऑटोबायोग्राफी है मैथ-, मैथ्यू मैक कौन है। और ये जो है, ये जो बुक लिखा गया है ये इनका एडवेंचरस लाइफ के ऊपर लिखा हुआ है, ठीक है, एडवेंचरस लाइफ के ऊपर लिखा हुआ है ये बुक। रस्किन बॉन्ड के द्वारा हाल ही में एक बुक आया है जिसका नाम है अ सॉन्ग ऑफ इंडिया, ठीक है, अ सॉन्ग ऑफ इंडिया, ये रस्किन बॉन्ड के बाद हाल ही में एक बुक आया है, ठीक है। अवनी दोषी, ठीक है, इनको बुकर प्राइज़ के लिए इंडिया की तरफ से नॉमिनेट किया गया है, ठीक है, बुकर प्राइज़ के लिए। और इनका बुक अभी हाल ही में न्यू डेब्यू बुक की थी जिसका नाम था बर्न्ट, बर्न्ट शुगर, ठीक है, बर्न्ट शुगर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ ताहिरा कश्यप। ताहिरा कश्यप कौन है? ये भी एक ऑथर है, आपको पता होगा, एक एक्टर है, बॉलीवुड एक्टर जिनका नाम है आयुष्मान खुराना, ठीक है, आयुष्मान खुराना, उन्हीं की ये वाइफ है ताहिरा कश्यप। ये, ये एक ऑथर है। इन दोनों के द्वारा एक बुक भी लाया गया था जो कि आयुष्मान खुराना की बायोग्राफी है, जिसका नाम था क्रैकिंग द कोड, ठीक है, क्रैकिंग द कोड ऐसे कुछ नाम था, cracking the code my journey in Bollywood, इस तरह से नाम था, ठीक है, cracking the code my journey in, ये आयुष्मान खुराना और ताहिरा कश्यप दोनों मिलकर लाए थे इस बुक को, ठीक है। आप लोगों को बताना है ताहिरा कश्यप के द्वारा एक बुक और लिखा गया था मार्च में, ठीक है, मार्च में एक बुक लाया गया था, ये वुमेन पे लिखा हुआ था, ठीक है, ये मेरे को याद नहीं आ रहा है, आप लोग ये, लेकिन आप लोग कमेंट में लिख के बताइए कि ये बुक का नाम क्या था, ठीक है, ये वुमेन पे था, ट्वेल्थ वुमेन करके था बुक का नाम, आप लोग ज़रूर बताइए कमेंट में। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नीति आयोग, ठीक है, नीति आयोग का एक रिपोर्ट आया है जिसमें बता, पूछा जा रहा है कि इंडिया का मोस्ट एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, फरवरी 2020 से जून 2020 के बीच कौन सा रहा? फरवरी 2020 से एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट इंडिया का कौन सा रहा नीति आयोग का? तो इसका जो आंसर हो जाएगा यह है बीजापुर, ठीक है, बीजापुर। ये कहाँ सिचुएटेड है? ये छत्तीसगढ़ में है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, ये बीजापुर कहाँ है? छत्तीसगढ़, ठीक है। अगर सेकंड रैंक का बात करें तो ये है री भोई, ठीक है, जो कि मेघालय में है, ये सेकंड पर है मेघालय, ठीक है। अगर हम थर्ड पर बात करें तो ये है बायराई, बहराइच, जो कि यूपी का है, ठीक है, यूपी का। एक चीज़ और है कि अगर जनवरी, हम फरवरी से पहले पूछे, यानी कि जनवरी में, जनवरी में टॉप पर कौन था, तो ये था चंडौली, जो कि यूपी का है, ठीक है। तो आप लोग को बस अभी ये याद रखना है कि बीजापुर जो है फर्स्ट रैंक पर है, जो कि छत्तीसगढ़ का है, ठीक है। ये मोस्ट एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट है नीति आयोग के अकॉर्डिंग। नीति आयोग के अकॉर्डिंग याद रखिएगा, इसके जो वाइस चेयरमैन होते हैं ये है राजीव कुमार वाइस चेयरमैन, और जो सीईओ है ये है अमिताभ कांत, ठीक है। आप लोग कमेंट में बताइए कि इसके चेयरमैन कौन होते हैं, ठीक है, चेयरमैन कौन होते हैं ये कमेंट में आपको बताना है कि नीति आयोग के चेयरमैन कौन होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, अभी fifty third Basel international chess festival हुआ, ठीक है। बेल स्विट्ज़रलैंड का एक जगह है, ठीक है, तो वहीं पर ये जो चेस फेस्टिवल हुआ वहीं पर होस्ट किया गया था, ये फिफ्टी थर्ड था। तो इसमें आपसे पूछा जा रहा है इसमें टॉप कौन किया, टॉप रैंक कौन थे, तो ये थे रेडोस्लैक वोस्टेज वोस्टेजेक, ठीक है, रेडोस्लैक वोस्टेजेक ये टॉप पर थे, ठीक है। अगर इंडिया की बात करें तो सेकंड रैंक पर थे पी हरि कृष्णा, ठीक है, पी हरि कृष्णा। तो इसमें क्वेश्चन दो तरह से बन सकता है कि इंडिया के तरफ से कौन थे, तो अगर इंडिया के तरफ से आपसे पूछा जाए तो ये थे पी हरि कृष्णा, और अगर ओवरऑल टॉप पर थे तो ये थे रेडोस्वेक वोस्टाजेक जो कि पोलैंड के हैं, ठीक है, पोलैंड के हैं ये, ये आप देख सकते हैं ये है पोलैंड के, और ये है आपके रोस्टावेक सॉरी पी हरि कृष्णा। एक चीज़ और याद रखिएगा कि कोनेरू हम्पी, ठीक है, कोनेरू हम्पी जो है इनको comeback of the year award मिला है, ठीक है, comeback of the year award मिला है। जी आकाश ये जो है इंडिया के सिक्सटी सिक्स ग्रैंड मास्टर बनाए गए हैं, ठीक है, इंडिया के सिक्सटी सिक्स ग्रैंड मास्टर बने हैं जी आकाश। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी के नए प्राइवेट सेक्रेटरी बनाए गए हैं, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर मोदी के नए प्राइवेट सेक्रेटरी बनाए गए हैं, इनका नाम है हार्दिक सतीश चंद्र, ठीक है, हार्दिक सतीश चंद्र जो है ये अपॉइंट हुए हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी के नए प्राइवेट सेक्रेटरी। ये रिप्लेस किए हैं राजीव टोपनो को। आप लोग को याद होगा कि राजीव टोपनो जो है हाल ही में अभी वर्ल्ड Bank में, वर्ल्ड Bank के जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है उनके एडवाइज़र अपॉइंट हुए हैं, तो इसीलिए इनका प्लेस अभी वैकेंट था और इसके जगह पर अभी हार्दिक सतीश चंद्र को नॉमिनेट किया गया, अपॉइंट किया गया है प्राइवेट सेक्रेटरी के रूप में, ठीक है। ये भी याद रखिएगा पीके मिश्रा, पीके मिश्रा जो है ये प्रिंसिपल सेक्रेटरी है प्राइम मिनिस्टर मोदी के, ठीक है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सोमेंद्र नाथ, ठीक है, सोमेंद्र नाथ मिश्रा जो है इनका हाल ही में अभी निधन हो गया, ये कांग्रेस प्रेसिडेंट थे, तो बताना है कौन से स्टेट के ये कांग्रेस प्रेसिडेंट थे, सोम सोमेंद्र नाथ मिश्रा, ठीक है। तो ये जो थे ये आपके वेस्ट बंगाल के थे, वेस्ट बंगाल के कांग्रेस प्रेसिडेंट थे जिनका हाल ही में निधन हो गया, ठीक है। एक नाम और याद रखिएगा, पुडुचेरी के एक एमएलए थे पुंडु पुडुचेरी के, जिनका नाम था वी बहलन, ठीक है, वी बहलन, इनका भी हाल ही में अभी निधन हो गया कोरोना वायरस की वजह से, ठीक है, कोविड नाइन्टीन की वजह से इनका हाल ही में निधन हो गया वी बहलन का, ठीक है। कुछ ऑबिचुरीज और याद रखिएगा, जैसे कि एक फोक म्यूजिशियन थे, ठीक है, फोक म्यूजिशियन थी, पद्मश्री अवार्डी भी थी, जिनका नाम थी सोनम सोनम लेप्चा, ठीक है, सोनम लेप्चा, इनका भी निधन हो गया, ठीक है। और एक थे मलयालम एक्टर थे जिनका नाम था अनिल, अनिल मुराली, ठीक है, अनिल मुराली, इनका भी हाल ही में निधन हो गया, ठीक है। एक, एक और न्यूज़ याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर के एक जस्टिस थे, ठीक है, जम्मू कश्मीर के जस्टिस थे जिनका नाम था संजय, संजय गुप्ता, इनका भी हाल ही में निधन हो गया, ठीक है। और एक और याद रखिएगा, सेनको गोल्ड, ठीक है, सेनको गोल्ड उसके जो सीएमडी थे जिनका नाम था शंकर सेन, ठीक है, शंकर सेन, इनका भी निधन हो गया, ठीक है। तो ये सब ऑबिचुअरीज था, ये याद रखिएगा आप लोग। आइए नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अभी एक क्रिकेटर है जि-, जिन्होंने अपने स-, जितने भी फॉर्म्स है क्रिकेट के उसमें रिटायरमेंट ले लिया, उससे रिटायरमेंट ले लिया है। तो ये आप देख सकते हैं, ये है, ये है राज, रजत भाटिया, ठीक है, रजत भाटिया जो है ये क्रिकेट के जितने भी फॉर्म्स है उससे रिटायरमेंट ले लिया है, ठीक है। और ये डोमेस्टिक क्रिकेटर थे, ठीक है, डोमेस्टिक ऑलराउंडर थे, ठीक है, डोमेस्टिक ऑलराउंडर थे। और साथ ही साथ ये के के आर यानी कोलकाता नाइट राइडर्स में भी खेल चुके हैं, ठीक है, कोलकाता नाइट राइडर्स में भी खेल, खेल चुके हैं के के आर। चलिए तो ठीक है, अगर वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और जितना भी मैंने क्वेश्चंस पूछा है उसको कमेंट में ज़रूर आंसर कीजिएगा, ठीक है। चलिए तो थैंक यू सभी को, God bless you all, thank you.